हाय फ्रेंड्स, मैं हूं सुमन, आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए sattu ki puri की रेसिपी लेकर आई हूं। ये जो sattu ki puri है गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। इस पूरी को आप ब्रेकफास्ट, लंच में बना सकते हैं या फिर अगर आप सफ़र में जा रहे हैं तो भी आप इसको ले जा सकते हैं। बहुत मज़े की लगती है खाने में। तो I hope friends आज की आसान सी रेसिपी आपको पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं। तो sattu ki puri बनाने के लिए सबसे पहले हम इसके लिए आटा लगाएंगे। तो उसके लिए परात में हम लेंगे दो कप गेहूं का आटा। तो मैं इसे गेहूं के आटे से बना रही हूँ, आप चाहें तो मैदे से भी बना सकते हैं। और अब इस गेहूं के आटे के अंदर हम डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच कलौंजी, साथ में ही आधी छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे। तो जो सत्तू की जो पूरी होती है फ्रेंड्स थोड़ी सी हैवी होती है, तो डाइजेशन मतलब डाइजेस्ट करने में थोड़ी सी आसानी हो, इसलिए हमें इसके अंदर अजवाइन ज़रूर ऐड करनी है। एक छोटी चम्मच नमक डाल देंगे और एक टेबलस्पून डाल देंगे इसमें हम सरसों का तेल। तो सरसों का जो तेल है ना फ्रेंड्स, उसको आप थोड़ा सा गर्म करके ठंडा कर लें, फिर आप उसमें ऐड करें। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर हम थोड़ा-थोड़ा करके इस तरीके से पानी डालते जाएंगे और इसका बिल्कुल चिकना आटा लगाना है। तो मैंने करीबन तीन से चार मिनट बिल्कुल अच्छे से इसे गूंथ लिया है और आप देख सकते हैं आटा बिल्कुल चिकना भी हो गया, थोड़ा स्मूथ भी है। तो ऐसा ही आटा हमें तैयार रखना है, ना तो सॉफ्ट होना चाहिए ज़्यादा, ना हार्ड बनाना है। तो मीडियम सॉफ्ट आटा हमें ये रखना है। अब ये जो आटा है इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और इसको हम ढककर कवर करके कम से कम दस पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पे दे देंगे। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ एक कप पानी लिया था, उसमें से तीन चौथाई कप मुझे यहाँ पानी लगाया। आपको हो सकता है थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए, बस ये मैंने आपकी नॉलेज के लिए बताया ताकि जब आप आटा लगाएं तो आपको थोड़ा सा आइडिया रहे। तो जब तक आटा हमारा रेस्ट कर रहा है हम इसके लिए फिलिंग बना लेंगे। तो सत्तू की जो पूरी की फिलिंग है इसको बनाने के लिए हम लेंगे एक कप सत्तू का आटा। तो फ्रेंड्स ये सिंपल इस तरीके से जो भुने हुए चने होते हैं ना, इनको मैंने पीस के इसको छान लिया है। तो ये बहुत आराम से आपको मार्केट में भी मिल जाएगा, घर पे बनाना चाहते हो तो आप घर पे भी बना सकते हैं। अब इस आटे के अंदर हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच कुटा हुआ लहसुन, तीन हरी मिर्ची। तो हरी मिर्ची को आप अपने टेस्ट के हिसाब से यहाँ कम ज़्यादा कर लें, जितना भी परिवार में आपके तीखा खाना पसंद करते हो उसी हिसाब से आप यहाँ हरी मिर्ची ऐड करें। आधी छोटी चम्मच सौंफ डालेंगे, एक चौथाई टीस्पून कलौंजी ऐड करेंगे, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच आमचूर पाउडर ऐड करेंगे। आमचूर पाउडर डालने से हल्का सा खट्टापन आएगा फीलिंग में, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। वैसे अगर आपके पास अचार रखा हुआ है ना तो आप एक चम्मच अचार इसमें ऐड कर सकते हैं आमचूर पाउडर की जगह, या फिर आप नींबू का रस भी इसमें डाल सकते हैं। अब साथ में ही आधी छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे और आधी छोटी चम्मच ही इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक को आप अपने टेस्ट के हिसाब से यहाँ कम ज़्यादा कर लें, जितना भी आपके फैमिली में नमक खाते हैं उसके हिसाब से आप यहाँ नमक डाल दें। आप दो चम्मच इसमें सरसों का तेल डालेंगे। तो फ्रेंड्स सरसों का तेल डालने से जो ये फीलिंग है ना वो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। ऑयल आप कोशिश करें ना डालें, इसकी जगह आप सरसों का तेल ही इसमें ऐड करें। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे।
मिक्स करने के बाद अब इसमें करीबन दो टेबलस्पून के आसपास पानी डालेंगे। तो पानी ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा ही डालना है। आपने देख ही रहे हैं कि जो फिलिंग है वो बिल्कुल सूखी है, ड्राई है, तो बस वो थोड़ी सी गीली हो जाए और इसको जब हम फिल करें तो उसको फिल करना थोड़ा ईजी हो जाए, बस इतना ही गीला इसको हमें करना है। तो इस तरीके से हल्का सा गीला करना है फिलिंग को। गीला करने के बाद आप इसको थोड़ा सा स्टेज पर टेस्ट कर सकते हैं। आपको लगे कि कोई मसाला कम है तो आप यहाँ जो है अपने टेस्ट के हिसाब से मसाले वगैरह एडजस्ट कर लें। तो बस फिलिंग तैयार हो गई है। आटे को भी मैंने करीबन पंद्रह पंद्रह मिनट के आसपास रख लिया है। अभी आप देख सकते हैं पहले के मुकाबले ये थोड़ा सॉफ्ट हो गया। तो इसको हल्का सा और गूंथ लेंगे। करीबन आधी से एक मिनट इसे गूंथने के बाद अभी इस आटे में से हम थोड़ा सा पोर्शन तोड़ेंगे और एक इसकी चिकनी लोई बना लेंगे। तो लोई जो है फ्रेंड्स वो हमें इतनी ही रखनी है जितनी हम पूरी के लिए लोई बनाते हैं, बस वैसे ही लोई बनानी है। अब इस लोई को अपने अंगूठे और उंगली से हम इस तरीके से थोड़ा सा बड़ा करेंगे। तो जो इसके किनारे हैं वो हमें पतले रखने हैं और सेंटर में से इसको मोटा रखना है, ताकि जब इसके अंदर हम फिलिंग भरे तो वो फट जो है फिलिंग बाहर ना निकले। तो इस तरीके से सेंटर में थोड़ा सा मोटा रखने के बाद अब इसमें हल्की सी हम जगह बनाएंगे और जो फिलिंग हमने तैयार रखी है ना उस फिलिंग की हल्की सी एक बॉल बनाकर इसके सेंटर में रखेंगे। उसके बाद जो इसके किनारे हैं इनको हल्का सा ऊपर की तरफ खींचेंगे और इस तरीके से इसको बंद कर देंगे। अभी जो ऊपर वाला पोर्शन है आप चाहें तो इसे लोई में ही चिपका दें या फिर आप अलग निकाल कर बाकी के आटे में मिक्स कर लें। तो इस तरीके से हमें किसकी एक चिकनी सी लोई दोबारा से बना लेंगे। अब ये जो लोई है इसको हथेलियों के बीच में रख के हल्का सा प्रेशर देंगे। उसके बाद इसे चकले पे रखेंगे और सूखा आटा इसके ऊपर लगाएंगे। हाथों से फिर से इसको थोड़ा सा बढ़ाएंगे। बस आप बेलन से बिल्कुल हल्के हाथों से इसे बेलना है। तो फ्रेंड्स ध्यान रखिए जोर नहीं लगाना है बेलन से, आपको बिल्कुल हल्के हाथों से इसे बेलना है, नहीं तो जो फीलिंग है ना वो सारी बाहर आ जाएगी। तो जो इसकी आ, मतलब साइज़ है वो आप अपनी पसंद के हिसाब से रख सकते हैं, जितना भी छोटा या बड़े साइज़ के आपको पूरी पसंद है उसी हिसाब से आप यहाँ पूरी को बेल लें। तो इस तरीके से देखिए हम सारी जो ये पूरियाँ हैं इनको बेल कर तैयार कर लेंगे। अब इन पूरियों को हमें फ्राई करना है तो उसके लिए हम ऑयल को मीडियम गरम कर लेंगे। जब तेल हमारा मीडियम सा गरम हो जाए तो इस तरीके से हम इसके अंदर पूरी डाल देंगे। तो एक साथ में जितनी भी पूरी कढ़ाई के अंदर आ सकती हैं उतनी हमें डालनी है, बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है फ्रेंड्स, बस इतनी डालनी है कि बहुत आराम से जो हमारी पूरी है वो इसमें फ्राई हो सके। तो मैंने यहाँ तीन पूरी डाली है। पूरी डालने के बाद आँच को हम मीडियम पे रखेंगे और अब करछी से हम झरनी से इस तरीके से इनके ऊपर ऑयल डालते रहेंगे। जब ये ऑयल के ऊपर जो है फ्लोट करने लगे, हल्के हल्की सी फूलने लगे, तो आप इन्हें झरनी से इस तरीके से पलट दें। पलटने के बाद अब इनके ऊपर थोड़ा थोड़ा हमें इस तरीके से ऑयल डालते रहना है ताकि जो पूरी है वो बहुत अच्छे से फूले और हमारी पूरी चारों तरफ से बढ़िया से सीके। तो इस तरीके से उलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई करना है इन्हें, जब तक कि इसमें एक अच्छा सा गोल्डन कलर या बिस्किट कलर नहीं आ जाता। तो जैसे अभी आप देख रहे हैं फ्रेंड, जो पूरियाँ हैं बहुत अच्छा इनमें गोल्डन कलर आ गया, बहुत बढ़िया से ये फूल गई हैं। तो बस इन्हें हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से बाकी की जितनी भी हमारी जो पूरियां हैं उनको हम फ्राई कर लेंगे। तो बस ये हमारी sattu ki puri बनकर बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया गोल मटोल पूरियां बनकर तैयार हुई है। अब इन पूरियों को यहाँ मैं बूंदी रायते के साथ सर्व कर रही हूँ। आप इसको चोखा, चटनी, अचार, आलू की सब्ज़ी या कोई अपनी मनपसंद सब्ज़ी के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर सिंपल चाय के साथ भी खाएंगे ना तो भी ये बहुत मज़े की लगती हैं। और आप देख ही रहे हैं इसकी जो फिलिंग है वो अंदर तक पूरी पूरी के अंदर फैली हुई है और ये खाने में बहुत मज़े की बनी थी। तो एक बार ज़रूर बना के देखना फ्रेंड्स, ये सभी को ज़रूर पसंद आएगी। और बनाने के बाद अपना फीडबैक मेरे साथ प्लीज़ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। I hope आज की आसान सी रेसिपी आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, आप इसे अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और ऐसे ही सिंपल रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे एक नई रेसिपी के साथ में।